हेलो दोस्तों, मैं Niraj kumar sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जितने भी bssc inter level 2014 की बहाली में काउंसलिंग करवा चुके हैं उन सभी के लिए एक अच्छी खबर आ रही है, क्योंकि जिनका भी काउंसलिंग हो चुका है वह सभी बेसब्री से merit का इंतजार कर रहे हैं। उन सभी के लिए bssc ने एक हिंट्स दिया है और छात्रों को एक सूचना भी जारी किया है कि बहुत जल्द आप सभी का merit जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि आप सभी को बता दूं कि आप सभी का merit बन चुका है और वह भी दो पैनल में बना है, क्योंकि आयोग अभी भी न्यू एनसीएल पर अपने कदम पीछे नहीं खींच रहा है और न्यू एनसीएल पर कोर्ट में केस भी लड़ रहा है। इसी कारण दो तरह का पैनल को बनाया गया है। कोर्ट का आदेश जैसे ही आता है उसके अनुसार bssc कार्रवाई करेगी। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अगली सुनवाई 2 मार्च को है और यह डेट हमेशा बढ़ जाती है और छात्रों का गुस्सा भी बढ़ जाता है, लेकिन इस बार यह आखिरी डेट है और अगर इस बार भी डेट आगे बढ़ती है तो अगली बार डेट का इंतजार नहीं करेंगे। और जैसे पहले आंदोलन करके प्रक्रिया आगे बढ़ी है उसी तरह आंदोलन करके Merit List भी जारी कराया जाएगा। और एक बार फिर एकता आयोग को दिखाना है, जिस प्रकार छात्र नेता दिलीप भैया की अगुवाई में सभी यूट्यूबर्स ने साथ दिया है, जैसे कि true news for students, student study platform, GK trick with Yash Gupta, study GK in Hindi, study info with Ravi, direction study platform, eight G classes और भी यूट्यूबर्स भाई और मीडिया जैसे कि live lesson 7, the India top, news PR, live Bihar का सहयोग मिलते आ रहा है और छात्रों के पक्ष में हमेशा खड़े रहते हैं और छात्रों की परेशानी और मांग को उठाते रहते हैं। तो आप सभी जितने भी काउंसलिंग से रिलेटेड स्टूडेंट हैं, अगर 2 मार्च को फैसला नहीं आता है तो आप सभी का एक प्लेटफॉर्म पर जरूर आए और आयोग से जल्द Merit List जारी कराने की मांग करें, क्योंकि अगर मांग नहीं उठाइएगा तो ये डेट पर डेट बढ़ते रहेगा। तो शांत नहीं बैठना है और दबाव बढ़ाते रहना है। जैसे कि छात्र नेता दिलीप जी आयोग पर दबाव बढ़ाते रहते हैं और अब आयोग भी उनके प्रति सीरियस रह रही है। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आयोग ने भी merit को लेकर दिलीप जी को स्पष्टीकरण दिया है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि bssc ने पिछले दिनों एक नोटिस जारी किया जिसमें यह मेंशन किया गया कि bssc inter स्तरीय का काउंसलिंग संपन्न किया जा चुका है, अंतिम परिणाम की प्रक्रिया जल्द ही समाप्त किया जाएगा। तो आप सभी 2 मार्च की सुनवाई पर नज़र बनाए रखें और अगर फैसला नहीं आता है तो आप सभी एकजुट होकर आगे क्या करना है उस पर एक सहमति किया जाएगा और आगे की रणनीति भी तय किया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि जब तक अधिक से अधिक छात्रों के पास ये बात नहीं पहुंचेगी तब तक कुछ बड़ा नहीं हो सकता है। तो शेयर जरूर करें। धन्यवाद।